Hello hello friends, Radhe Krishna, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और ईश्वर से हम यही मनोकामना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे हों। तो फ्रेंड्स, ये है शाम का वीडियो और शाम की खाने की तैयारी हो रही है। तो यहाँ पर हम आटा को गूँथ रहे हैं और इधर बच्चे ले आए हैं अपने खाने वाली चीज़। तो ये है पंजाबी तड़का।
बी तड़का।
रैपर सब लोग डस्टबिन में डालना नहीं रैपर बना देंगे सबको।
रुक जाओ रुक जाओ। छोटे कौन है? तरु महाराज तरु जी। तरु जी छोटी हैं तो तरु का पहले कट रहा है। अभी।
और यहाँ पर तड़का काटा जा रहा है तड़का लगाने के लिए। तो तड़के में ये है सागा प्याज और थोड़ी सी प्याज है। और उसके बाद फिर से हम आटा गूँथने लगे हैं, क्योंकि सबसे पहले हमने गूँथा हुआ था आटा सिंपल बिना नमक अजवाइन का, और इसमें अजवाइन और नमक डाल के गूँथ रहे हैं, क्योंकि थोड़ी सी सिंपल मतलब अजवाइन नमक वाली कचौड़ी बनाएँगे और बनाएँगे थोड़ा सा आलू भर के कचौड़ी। तो दोनों तरीके से बनेगी। तो यहाँ पर आलू को उबाल के कद्दूकस कर लिया, क्योंकि आलू हो गया था ठंडा, ऐसे नहीं मिक्स हुआ, इसलिए कद्दूकस करना पड़ा था। अब इसके बाद इसमें डाल दे रहे हैं हल्दी पाउडर, थोड़ी सा हल, थोड़ा सा हल्दी पाउडर पकाएँगे और इसके बाद इसमें अब पड़ेगा आलू। अब इसको करना है मिक्स। यहाँ पर हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिए। उसके बाद डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, मसाला। फिर से इसको अच्छे से मिक्स करना है। और यह आलू बहुत ही टेस्टी बना था और इसमें सागा प्याज भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। तो यहाँ पर आलू फ्राई हो गया, तो इसको हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। और इधर सबसे पहले कचौड़ी बना लेंगे अजवाइन और नमक वाली। तो यहाँ पर हम चकई काट ले रहे हैं। और फ्रेंड्स, सबसे पहले अजवाइन वाली कचौड़ी निकालेंगे और इसको हम बहुत पतला मोटा नहीं बेलेंगे, क्योंकि मोटा थोड़ा अंदर से कम पक पाता है, इसलिए थोड़ी पतली कचौड़ी बेल रहे हैं और अच्छी भी लगती है खाने में। तो इसी तरीके से हम सारी कचौड़ी बेल लेंगे। और यहाँ पर तेल गर्म हो गया था तो अब कचौड़ी निकाल ले रहे हैं।
और कचौड़ी बहुत ही अच्छी निकली है, फूली फूली। तो इसी तरीके से सारी कचौड़ी हम निकालेंगे। यहाँ पर कचौड़ी हमने निकाल ली है और उसके बाद आलू ठंडा हो गया है तो इसमें डाल देंगे हरी धनिया, क्योंकि हरी धनिया पहले हमने नहीं डाला हुआ था, थोड़ा ठंडा होने के बाद डाला था क्योंकि कचौड़ी में भी यह धनिया पकेगी। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अब बनाने जा रहे हैं आलू की कचौड़ी। तो इसके लिए भी हम चकई काट लेंगे और इसको सबसे पहले हम थोड़ा सा बेलेंगे। और आलू की कचौड़ी बनाना भी बहुत आसान होता है। तो इतनी बड़ी हम बेल के इसमें आलू को भरेंगे। तो अब आलू की कचौड़ी भी हम निकाल ले रहे हैं। और आलू की कचौड़ी पकने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि इसमें आलू भरा रहता है और थोड़ा ये मोटी भी रहती है, तो इसलिए इसको मीडियम आंच पे निकाल रहे हैं ताकि ये अंदर तक पक जाए। और यह आलू की कचौड़ी गरम-गरम खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे सब्जी, मीठी चटनी, खट्टी चटनी सभी चीज़ें से खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। और यहाँ पर आलू की कचौड़ी भी सभी हमारी बन गई है। उसके बाद आलू को हमने और बचा के रखा था और कचौड़ी बना लिए थे और बचा के रखा था और इसको अब हम मिक्स कर ले रहे हैं क्योंकि इसी की सब्ज़ी भी बनाएंगे उबले आलू की।
और फ्रेंड्स यहाँ पर हमने डाला था थोड़ा सा तेल और थोड़ा कम था तो उसके बाद मेथी, फिर प्याज। प्याज पकने के बाद सबसे पहले टमाटर हमने पकाया था। तो सबसे पहले नमक डाल दिया इसमें और हल्दी पाउडर डाल दिया। अब इसके बाद गरम मसाला, धनिया पाउडर, अब इसको थोड़ी देर हम पकाएँगे। इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है मसाला पकने के लिए ताकि नीचे से मसाला ना लगे। अब इसमें हमने डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर और मसाला हमारा पक गया। उसके बाद इसमें हम आलू डाल के मिक्स कर लेंगे और यह सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और आलू को बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि मसाला अच्छे से मिल जाए। उसके बाद हमने यहाँ पर पानी डाल दिया है और इसको हम ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पर सब्ज़ी हमारी पक गई है। अब इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। सब्ज़ी को हमने कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक पकाया हुआ तो बहुत अच्छे से। उसके बाद इसमें हमने डाल दी है हरी धनिया और सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी हुई थी। और यहाँ पर हमने निकाल दिया है खाना। तो सब लोग खा रहे हैं खाना और खाने के साथ थोड़ी थोड़ी दही भी लिए हैं सभी लोग। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें और न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें।